नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आज की इस वीडियो में सोशल साइंस के बेहतरीन प्रश्नों को लेकर आया हूं। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड वही प्रश्न करवाऊंगा जो परीक्षा में सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे। संपूर्ण वीडियो में संपूर्ण सोशल साइंस के बेहतरीन प्रश्नों को अच्छे ढंग से हर एक पॉइंट को डिस्कस करते हुए तीव्र गति से चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि ऋतु प्रवास से अभिप्राय है फसल कटाई की अवधि के दौरान श्रम शक्ति का नगर से गांव की ओर प्रवासन, लोगों की अपनी जीविका के लिए ऋतुवत गतिशीलता, नए चरागाहों की खोज में अपने पशुधन के साथ लोगों की ऋतुवत गतिशीलता, वन्य प्राणियों की ऋतुवत गतिशीलता। राइट आंसर की अगर बात करूं तो राइट आंसर यहां पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, नए चरागाहों की खोज में अपने पशुधन के साथ लोगों की ऋतुवत गतिशीलता ही ऋतु प्रवास कहलाती है। इसका मतलब होता है कि पशुओं को ऐसी जगह पर ले जाना ऋतुओं के अनुसार जहां पर पशुओं के लिए पानी भी उपलब्ध हो और घास भी उपलब्ध हो, तो उस जगह को कहेंगे ऋतु प्रवास। यानी कि इसी के अनुसार, मौसम के अनुसार जब पशुओं को पानी और चरागाह की उपलब्धता के अनुसार किसी एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जाता है तो उसको कहते हैं ऋतु प्रवास। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है। Vinaya Pitaka is a book that records Jain धर्म की शिक्षाएं, वैदिक कर्मकांड, शिक्षकों के मध्य बातचीत, बुद्धिस्ट रूल यानी कि बौद्धों के नियम। तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों कौन सा हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो चलिए बताता हूं। यहाँ पर विनय पिटक की अगर बात करूं, विनय पिटक एक ग्रंथ है जो जो क्या अभिलेखित करता है, यानी कि विनय पिटक का मतलब क्या होता है यहाँ पर पूछा गया आपसे। इसका मतलब होता है या अभिलेखित करता है, क्या करता है? बौद्धों के नियम को दर्शाता है। जो आपका विनय पिटक है, विनय पिटक में बौद्धों के नियम बताए गए हैं। विनय पिटक में क्या बताए गए हैं? बौद्धों के नियम बताए गए हैं। जो आपके बौद्ध धर्म की जो त्रिपिटक होते हैं वो तीन पिटक में कौन कौन से होते हैं? नंबर एक पे होता है आपका सुत्त पिटक, यहाँ पर लिख देता हूँ। नंबर एक पे होता है सुत्त पिटक और दूसरे नंबर पर क्या होता है? दूसरे नंबर पे होता है आपका कौन सा? विनय पिटक। और तीसरे नंबर पर कौन होता है? अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक भी होता है आपका, ठीक, अभिधम्म पिटक भी होता है, ठीक। अगर बात करूं सुत्त पिटक की, किसकी? सुत्त पिटक में क्या बताया गया है? जैसे कि विनय पिटक में आपने जान लिया कि इसमें नियम बताए गए हैं बौद्ध धर्म से। अगर बात करूं सुत्त पिटक की, सुत्त पिटक में सिद्धांत बताए गए हैं। क्या बताए गए? सुत्त पिटक में दोस्तों सिद्धांत बताए गए हैं, बौद्ध धर्म से संबंधित जितने भी सिद्धांत हैं वो सभी सुत्त पिटक में बताए गए। अगर बात करूं अभिधम्म पिटक की, किसकी? अभिधम्म पिटक की बात करूं तो इसमें क्या बताई गई? धार्मिक व्याख्या बताई गई है। धार्मिक व्याख्या किसमें बताई गई है? धार्मिक व्याख्या बताई गई है अभिधम्म पिटक में। ये तीन पिटक एग्जाम में हर वर्ष पूछे जाते हैं, इसलिए आप याद रखेंगे सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक किससे संबंधित है और इनके क्या क्या कार्य होते हैं। बात करूंगा यहाँ पर अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कहता है कि ऋग्वेद के विषय में निम्नलिखित तीन कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। यह 3500 वर्ष पूर्व लिखा गया था। इसकी रचना प्राकृत में की गई थी। इसमें 1000 से अधिक प्रार्थनाएं हैं। ए गलत, बी और सी सही, ए सही, बी और सी गलत, बी सही, ए और सी गलत, सी सही, ए और बी गलत। तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा? अगर बात करूं वैदिक काल की, किसकी? वैदिक काल का जो समय सीमा है वो कितना है? वो है दोस्तों 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1500 ईसा पूर्व से लेकर कितना है? 1000 नहीं, 1000 नहीं, यहाँ होगा 600 ईसा पूर्व तक है वैदिक काल का समय सीमा। अगर इसी में ऋग्वैदिक की बात करूं तो ऋग्वेद की जो समय सीमा होगी 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000, 1000 तक का जो समय सीमा है ये आती है आपकी किस में आती है? ये आती है ऋग्वेद में। जबकि एक जो यहाँ पर 1000 से जो 600 के बीच में आती है वो आती है उत्तर वैदिक काल में। इतना याद रखिएगा आप सभी लोग, ठीक। बात करूं अगर यह 3500 वर्ष पूर्व में लिखा गया था, बिल्कुल सही बात है, यानी कि 1500 ईसा पूर्व पहले और 2000 और इसमें ऐड कर देंगे तो 3500 वर्ष हो जाएगा। लेकिन लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा ये यहाँ पर सटीक जानकारी नहीं है, जानकारी अधूरी है, यानी कि अज्ञात है, लगभग में आंसर इसका आ सकता है, ठीक। इसकी रचना प्राकृत में की गई थी, बिल्कुल नहीं की गई थी। ऋग्वेद की जो रचना की गई थी ये की गई थी संस्कृत भाषा में। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में की गई थी, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन मतलब कि कथन बी कैसा हो जाएगा? गलत हो जाएगा। जिन जिन ऑप्शन में बी सही बताया गया है उसको पहले काट दो। पहले किस ऑप्शन में बी सही बताया गया? तीन में बताया गया है और एक में भी बताया गया है, ठीक। इसमें एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं हैं। प्रार्थनाओं का मतलब होता है मंत्र। इसमें मंत्रों की संख्या कितनी है? इसमें है दस हजार चार सौ बासठ। कितनी है? दस हजार चार सौ बासठ आपकी प्रार्थनाएं हैं। और बात अगर इसमें करूं सूक्त की, किसकी? सूक्त की बात करूं तो सूक्त आपके कितने होते हैं? सूक्त आपके हैं एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। और अगर आपसे पूछा जाए, क्या पूछा जाए, मंडल कितने हैं? क्या मंडल कितने? मंडल तो दस हैं इसमें, ठीक, इतना याद रखिएगा, दस मंडल हैं, सूक्त एक हजार अट्ठाईस हैं। अगर इसमें प्रार्थना या मंत्र की बात करें तो दस हजार चार सौ बासठ आपको बताने हैं। तो सी यहाँ पर कैसा होगा? एक हजार से अधिक की बात करी गई है तो सी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो जिन जिन ऑप्शन में सी सही है वही आंसर सही हो जाएगा, जिस ऑप्शन में सी सही होगा। सी चार में बताया गया है और एक तो यहाँ पर गलत हो चुका था बी के कारण, तो राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा आपका फोर राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, विद्यार्थियों को इतिहासकारों के समान सोचने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सी विधि सर्वाधिक उपयुक्त होगी? सोर्स मेथड यानी कि स्रोत विधि, प्रोजेक्ट मेथड परियोजना विधि, या कहानी सुनाने वाली विधि, या पूछताछ विधि। तो राइट आंसर यहाँ पर आपको बताना है, इतिहास से संबंधित पेडागोजी का यह क्वेश्चन है। इतिहासकारों को इतिहास मतलब कि बच्चों को बताना है, इतिहासकारों के बारे में सोचने के लिए प्रोत्साहित करना है, तो जो सबसे उपयुक्त विधि होगी वो होगी सोर्स मेथड यानी कि स्रोत विधि। अगर आपसे इतिहास पे, पेडागोजी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाए तो ज़्यादातर आंसर वहाँ पर स्रोत विधि देखने को मिलता है, क्योंकि इतिहास में स्रोतों का स्रोतों के आधार पर ही किसी वस्तु या चीज़ को निर्धारित किया जाता है, चाहे टाइम हो चाहे कुछ भी हो। ठीक, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कक्षा छः के स्तर पर पृथ्वी का परिक्रमण पढ़ाने के लिए सबसे उपयुक्त अधिगम सहायक सामग्री क्या होगी? इंपॉर्टेंट, ग्लोब, एटलस, मानचित्र या चार्ट। बच्चों को आपको क्या बताना है? पृथ्वी का परिक्रमण समझाना है, तो आप क्या करेंगे? आप करेंगे ग्लोब की सहायता लेंगे। किसकी? ग्लोब की सहायता लेंगे, ना कि एटलस की, मानचित्र की, चार्ट की। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक, ग्लोब। अगला क्वेश्चन कहता है कि भारत के संविधान की अंतिम व्याख्या करने वाला वाली है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका, भारत के नागरिक या विधायिका। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा जो कि संविधान की अंतिम व्याख्या करता है? वो करता है न्यायतंत्र यानी कि न्यायपालिका। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि ग्राम पंचायत के सचिव की नियुक्ति निम्नलिखित में से कौन करता है? पंचायत समिति, जिला परिषद, पंचायत का प्रधान, गवर्नमेंट यानी कि सरकार। तो राइट आंसर की बात करूं, यहाँ पर बात की गई जो ग्राम पंचायत का जो सचिव होता है, सचिव की नियुक्ति कौन करता है या कैसे की जाती है? तो की जाती है सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है ग्राम पंचायत सचिव की, ठीक, सेक्रेटरी जिसे कहते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन कहता है कि महाजनपदों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? सभी महाजनपदों की राजधानी नहीं होती थी। महाजनपद के सभी राजाओं समस्याओं पर निर्णय के लिए सभाओं में मिलते जिन्हें संघ कहते थे। महाजनपदों में सेना का रखरखाव आम लोगों द्वारा दिए गए उपहारों द्वारा किया जाता था। प्रत्येक महाजनपद किसी एक राजा द्वारा शासित नहीं होता था, अपितु सैकड़ों शासक मिलकर शासन करते थे। वह प्रत्येक शासक राजा कहलाता था। राइट आंसर की बात करूं तो राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर एक, सभी महाजनपदों की राजधानी राजधानी नहीं होती थी, बल्कि जो अधिकांश जो महाजनपद थे उनकी राजधानी एक ही राजधानी हुआ करती थी। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें महाजनपद काल की, जो कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात की जाती है, तो महाजनपद काल का जो सेना का जो रखरखाव होता था वो आम लोगों द्वारा उपहारों द्वारा किया जाता था, नहीं नियमित कर वसूला जाता था। क्या किया जाता था? नियमित कर वसूला जाता था। हर जन मतलब कि जनता से भी, व्यापारी से भी, हर प्रकार से जनता से क्या वसूला जाता था? नियमित कर वसूला जाता था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पर, सुनहरी जरी निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? जूट, सिल्क, सूती वस्त्र, नायलॉन। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा जूट। सुनहरी जरी जूट की एक किस्म है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि पटवारियों लेखपालों के कार्य की देखभाल निम्नलिखित में से कौन करता है? ग्राम पंचायत का सरपंच, तहसीलदार, जिलाधीश, संबंधित क्षेत्र के पुलिस स्टेशन का एसएचओ। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? तहसीलदार। तहसीलदार पटवारियों या लेखपालों लेखपाल जो होते हैं उनके कार्यों की क्या करता है? देखभाल करता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंगे नहीं हैं? Which of the following earthquake wave are not? पृष्ठीय तरंगे, सरफेस वेव, अनुदैर्ध्य तरंगे, पोताश्रय तरंगे या अनुप्रस्थ तरंगे। राइट आंसर की बात करूं, यहाँ पर आपसे पूछा गया कि कौन सी भूकंप की तरंगे नहीं हैं। पृष्ठीय तरंग यानी कि सरफेस वेव्स भी आपकी तरंगे होती हैं जिन्हें एस वेव के नाम से जाना जाता है। अनुदैर्ध्य की बात करें तो ये भी एक भूकंप की ही तरंगे होती हैं और अनुप्रस्थ तरंगे भी भूकंप की तरंगे होती हैं, जबकि पोताश्रय किसी भी प्रकार की तरंगे नहीं होती हैं। पोताश्रय का मतलब क्या होता है? ये जहाजों से संबंधित होता है। तो यहीं पर राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भूकंप तरंग नहीं होगी। अगला क्वेश्चन कहता है कि जनसंख्या घनत्व से अभिप्राय है भूपृष्ठ पर लोगों के फैलाव का स्वरूप, पृथ्वी के पृष्ठ के एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या, किसी क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या, एक निश्चित अवधि के दौरान लोगों की संख्या। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर टू, पृथ्वी के पृष्ठ के एक इकाई क्षेत्र में रहने वाली लोगों की संख्या को ही जनसंख्या घनत्व कहते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है सूर्य एवं चंद्रमा के पृथ्वी की सतह पर शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण निम्नलिखित में से किस महासागरीय परिसंचरण की उत्पत्ति होती है?
महासागर धाराएं, ज्वार भाटे, सुनामी या तरंगें। राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? यहाँ पर हो जाएगा ज्वार भाटे। ज्वार भाटे कैसे आते हैं? ये आते हैं सूर्य एवं चंद्रमा के पृथ्वी की सतह पर शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही ज्वार भाटे आते हैं। ज्वार का मतलब होता है उठते जल को ज्वार कहते हैं और गिरते जल को कहते हैं भाटा। गिरते जल को कहते हैं भाटा और उठते जल को कहते हैं ज्वार। इतना याद रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कहता है कि सहारा मरुस्थल के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन यहाँ पर सही है? यह ठंडे प्रकार का मरुस्थल है। यह एक समय में हरा भरा मैदान था। यह केवल बालू की विशाल परतों से ढका हुआ है। यह यूरोप महाद्वीप में स्थित है। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? सहारा मरुस्थल कैसा है? ये एक गर्म मरुस्थल हो जाएगा। यहाँ पर ठंडे की बात की गई है। ये कैसा मरुस्थल है? एक गर्म मरुस्थल है। एक समय में यह कैसा मैदान था? एक समय में यह हरा भरा मैदान था। यह केवल बालू की विशाल परतों से ही नहीं ढका हुआ है, गलत होगा। यह यूरोप महाद्वीप में नहीं है। किस महाद्वीप में है? सहारा मरुस्थल आपके अफ्रीका महाद्वीप में है। किस महाद्वीप में? अफ्रीका के उत्तरी भाग में पड़ता है ये आपका सहारा मरुस्थल, अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है आपका सहारा मरुस्थल। बात करें तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। यह एक समय में कैसा मैदान था? एक हरा भरा मैदान था, वहां पर वृक्ष भी उगते थे हरे भरे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि विटीकल्चर इज, विटीकल्चर से क्या अभिप्राय है? जिसे कहते हैं द्राक्षा कृषि। विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन, अंगूरों की खेती, रेशम के कीटों का वाणिज्यिक पालन, वाणिज्यिक उपयोग के लिए सब्जियों, फूलों और फलों को उगाना। राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? अगर बात करें विटीकल्चर की, किसकी? विटीकल्चर का मतलब होता है अंगूर की कृषि। अंगूर की खेती को ही विटीकल्चर कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर राइट होगा। ठीक, ऑप्शन नंबर टू राइट होगा। ग्रेप्स की जो खेती होती है, अंगूरों को जो खेती होती है उसे ही कहते हैं विटीकल्चर। अगर बात करें किसकी, निर्मित तालाबों और पोखरों में जो मत्स्य पालन किया जाता है उसको कहते हैं पीसी कल्चर। क्या कहते हैं? पीसी कल्चर उसे कहते हैं, याद रखिएगा, पीसी कल्चर उसे कहते हैं। अगर बात करें किसकी, रेशम के कीटों का जो वाणिज्यिक पालन किया जाता है उसे कहते हैं सेरीकल्चर। क्या नाम दिया जाता है? सेरीकल्चर उसे कहते हैं। अगर आपसे पूछे कि जो कौन सी कृषि होती है वाणिज्यिक उपयोग के लिए सब्जियों और फूलों और फलों वाली जो खेती होती है उसको कहते हैं हार्टिकल्चर। क्या कहते हैं? उसको कहते हैं हार्टिकल्चर उसको कहते हैं। यहाँ पर याद रखिएगा आप, पीसी कल्चर, सेरीकल्चर, हार्टिकल्चर और विटीकल्चर। विटीकल्चर का मतलब होता है अंगूर वाली खेती, पीसी कल्चर का मतलब होता है मछली पालन से, सेरीकल्चर का मतलब होता है रेशम के कीटों का वाणिज्यिक पालन, हार्टिकल्चर का मतलब होता है सब्जी, फूल, फल को उगाना।
समझ चुके होंगे आप सभी। बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि वायुमंडलीय परतों में से कौन सी परत रेडियो प्रसारण में सहायता करती है? बाह्य मंडल, समताप मंडल, क्षोभ मंडल या मध्य मंडल। राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? राइट आंसर हो जाएगा रेडियो प्रसारण में जो परत मदद करती है उस परत का नाम है बाह्य मंडल, जिसको क्या कहते हैं? जिसको कहते हैं थर्मोस्फीयर। क्या कहते हैं? थर्मोस्फीयर कहते हैं, जो कि रेडियो प्रसारण में मदद करती है। इस इस मंडल को अन्य मंडल के नाम से भी जाना जाता है। इसको कहते हैं आयन मंडल। क्या कहते हैं इसको? आयन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, बाह्य मंडल, जो कि रेडियो प्रसारण में सहायता करती है। बात करें अगर समताप मंडल में, समताप मंडल में क्या होता है? समताप मंडल में हवाई जहाज उड़ते हैं, ठीक। और क्षोभ मंडल में क्या होता है? मौसम संबंधित घटनाएं किस मंडल में होती हैं? मौसम संबंधित सभी प्रकार की घटनाएं जैसे कि वर्षा, आंधी, तूफान, ओला सभी आपके होते हैं क्षोभ मंडल में। अगर मध्य मंडल की बात करूं, उल्का पिंड आने पर ही जल जाते हैं। उल्का पिंड किस मंडल में आने पर ही जल जाते हैं? मध्य मंडल में उल्का पिंड जो होते हैं वो क्या होने लगते हैं? वो जलने लगते हैं। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर पॉइंट मैंने बता दिया यहाँ पर आपको। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, क्या कहता है कि मनाकी पर्वत हवाई द्वीप सागर की सतह के नीचे स्थित है। इसकी ऊंचाई एवरेस्ट पर्वत से भी अधिक है। यह निम्नलिखित महासागरों में से किसमें स्थित है? हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर या आर्कटिक महासागर। यहाँ पर बात की गई है, किसकी बात की गई है? हवाई द्वीप जो है वो किस सागर के नीचे स्थित है? हवाई द्वीप, हवाई द्वीप जो है भाई साहब ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है किस जगह पर स्थित है? ये है आपका प्रशांत महासागर में। राइट आंसर क्या होगा? प्रशांत महासागर, द पैसिफिक ओशन, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पर क्या है? हवाई द्वीप स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। क्वेश्चन कहता है कि जैसा कि चोल अभिलेखों में उल्लिखित है कि ब्रह्मदेय उपहार में दी गई भूमि होती है, वह निम्नलिखित में से किसको दी जाती है? मंदिरों को, ब्राह्मणों को, जैन संस्थानों को या स्कूलों को। राइट आंसर की अगर बात करूं यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगी? हो जाएगा कि यहाँ पर क्या पूछा गया कि जो चोल अभिलेख है, चोल अभिलेख क्या बताते हैं कि जो ब्रह्मदेय उपहार भूमि है वो किसे दी जाती है? मंदिरों को, ब्राह्मणों को, जैन संस्थानों को या स्कूलों को। वो जो भूमि दी जाती है वो दी जाती है ब्राह्मणों को। ब्राह्मणों को कौन सी भूमि दी जाती है? ब्रह्मदेय भूमि दी जाती है। अगर बात करें किसकी, किसकी स्कूलों में कौन सी दी जाती है? स्कूलों में दोस्तों दी जाती है कौन सी?
साला भोग, साला भोग जो भूमि होती है स्कूलों में दी जाती है, इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट भी शायद मैं लेकर आया हूं। हाँ देखिएगा, ये पॉइंट आपका एनसीईआरटी का पॉइंट है, इसको भी एक बार देख लीजिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है, जैसे कि बेलन वगाई। बेलन वगाई का मतलब होता है गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, जो ब्राह्मण ना हो यानी कि गैर ब्राह्मण की जो भूमि है उसको कहेंगे बेलन वगाई। ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि को क्या कहेंगे? ब्रह्मदेय कहेंगे। किसी विद्यालय के रख रखाव के लिए जो भूमि दी जाएगी उसे कहेंगे साला भोग। किसी विद्यालय के रख रखाव के लिए भूमि दी जाएगी उसे कहेंगे साला भोग। क्या कहेंगे? साला भोग उसे कहेंगे। मंदिर को उपहार में दी गई भूमि को क्या कहेंगे? देवदान या तिरुनमट्टकनी उसको कहेंगे। जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को कहेंगे पल्लीचंदम, पल्लीचंदम उसे कहेंगे। आशा करते हैं आपने इन सभी पॉइंट को अच्छे ढंग से देख लिया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, ये क्वेश्चन हम बता चुके हैं, रिपीट हो चुका है। यहाँ पर देखते हैं इस क्वेश्चन को। ठीक, इस क्वेश्चन में कहता है कि जब लंदन में दोपहर के 12 बजे हैं तब लंदन के 15 डिग्री पूर्व में स्थानीय मान क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक या दो जरूर पूछे जाते हैं। तो चलिएगा इसको हम बताएंगे आपको बिल्कुल आसान तरीके से। जब लंदन में कितना बजता है? 12 बजता है। कहाँ पर? जब लंदन के दोपहर में 12 बजता है तब लंदन के 15 डिग्री पूर्व में क्या बजेगा, इतना ही तो आपको बताना है। ठीक, तो यहाँ पर किसकी बात की गई है? लंदन में जब 15 डिग्री की बात की गई, एक डिग्री में दोस्तों कितने मिनट होते हैं? एक डिग्री में होते हैं 4 मिनट। तो 15 डिग्री में कितने होंगे? 15 चौके 60, 60 मिनट का मतलब क्या हो जाएगा? एक घंटा। क्या होगा? एक घंटा हो जाएगा। राइट आंसर होगा 1 बजे दोपहर, यहाँ पर राइट हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है, क्या कहता है देखते हैं। निम्नलिखित महासागरों में से किसमें पृथ्वी का सबसे गहरा भाग स्थित है? सबसे गहरा भाग किस महासागर में स्थित है? आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर या अटलांटिक महासागर? कौन सा यहाँ पर होगा? आर्कटिक होगा या इंडियन ओशन होगा या पैसिफिक ओशन होगा या अटलांटिक ओशन होगा? राइट आंसर की बात करूं अगर, पृथ्वी का जो सबसे गहरा भाग है उस गहरे भाग को क्या कहते हैं ये भी तो आप जान लीजिए। उसको कहते हैं मेरियाना गर्त। क्या कहते हैं? मेरियाना गर्त उसे कहते हैं, जो कि सबसे अधिक गहराई में स्थित भाग है। ये किस किस महासागर में स्थित है? ये जो स्थित है ये स्थित है प्रशांत महासागर में। प्रशांत महासागर में मेरियाना गर्त स्थित है, जो कि पृथ्वी का सबसे गहरा भाग है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि सह्याद्री को सामान्यतः जाना जाता है, सह्याद्री को सामान्यतः जाना जाता है यहाँ पर देखते हैं इसको, सह्याद्री को सामान्यतः जाना जाता है पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, अरावली, हिमालय। ठीक, the Himalayas, the Aravallis, Western Ghats या ईस्टर्न घाट। राइट आंसर यहाँ पर होगा पश्चिम घाट। पश्चिम घाट को क्या कहते हैं? सह्याद्री कहते हैं पश्चिम घाट को। अगर बात करूं अरावली, अरावली जो पर्वत श्रृंखला है भारत की सबसे प्राचीनतम श्रृंखला में से एक है। सबसे कैसी है? प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला में से एक है। ठीक, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर पर स्थानीय समय बदलता है। कितना बदलता है? चार मिनट बदलता है। बता चुका हूं मैं, चार मिनट बदलता है प्रत्येक देशांतर पर, मतलब कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर पर बदलता है चार मिनट। अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित ग्रहों में से कौन सा ग्रह अपने अक्ष पर घूर्णन करने में सबसे कम समय लेता है? बुध, पृथ्वी, बृहस्पति या नेपच्यून। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बृहस्पति। बृहस्पति ग्रह अपने अक्ष पर घूर्णन करने में सबसे कम समय लेता है। कितना समय लेता है? नौ घंटे पचपन मिनट का टाइम लेता है बृहस्पति। अगर बात करूं पृथ्वी, पृथ्वी लेती है चौबीस घंटे का टाइम। कितने घंटे का टाइम? चौबीस घंटे का टाइम लेती है। ठीक, इतना आप सभी लोग याद रखेंगे। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि निम्नलिखित द्वीप समूह में से कौन सा समूह समान अक्षांश पर स्थित है? बहामास द्वीप और श्रीलंका, बकेर द्वीप और कारोलिन द्वीप, क्लिप्टन द्वीप और कुक द्वीप, टोंगा द्वीप और मॉरिशस द्वीप। राइट आंसर की बात करूं अगर, राइट आंसर यहां पर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि समान अक्षांश पर स्थित है, टोंगा द्वीप और मॉरिशस द्वीप। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। निम्नलिखित राजवंशों में किसके समय बेटी कर नगद के बजाय जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था? चोल, गुप्त, पाल या चालुक्य। कौन सा यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों? यहाँ पर किसकी बात की गई है? यहाँ पर बात की गई है बेटी। बेटी कर के नगद की बजाय क्या करने लगे? जबरन श्रम के रूप में लिया जाने लगा। किस राजवंश के समय? तो राजवंश उस समय था चोल। कौन सा राजवंश था? चोल उस वक्त राजवंश था। तो चोल यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें चोल राजवंश में भूराजस्व को क्या कहते थे? भूराजस्व को क्या कहते थे चोल राजवंश में? तो भूराजस्व को कहते थे अदमई। क्या कहते थे? अदिमई कहते थे भूराजस्व व्यवस्था को। ठीक, इतना याद रखिएगा आप सभी लोग। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि क्या कहता है?
राज्य की विधायिका अंग से अभिप्राय है कानून लागू करने के लिए उत्तरदायी नौकरशाह, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि, देश का प्रत्येक नागरिक। राइट आंसर कौन सा यहाँ पर हो जाएगा, जो कि राज्य की विधायिका अंग से उसका मतलब होगा। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि। नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आ चुका है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है कि संसार में प्रचलित रोपड़ कृषि की सही विशेषता का चयन कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा है यहाँ पर। ठीक, इस प्रकार की कृषि में भूमि का गहन उपयोग करने के लिए कृषक अपने पूरे परिवार के साथ लगा रहता है। यह कृषि मध्य अक्षांशों के आंतरिक और अर्ध शुष्क प्रदेशों में की जाती है। इसमें प्रति एकड़ उपजाऊ कम है, उपज कम है। यह वाणिज्यिक प्रकार की कृषि है जो विस्तृत क्षेत्रों पर की जाती है। कौन सा यहाँ पर राइट होगा? यहाँ पर किसकी बात की गई है? संसार में जो प्रचलित यानी कि जो फेमस एग्रीकल्चर है जिसका नाम है रोपड़ कृषि। रोपड़ कृषि को बागाती कृषि, बागानी कृषि इस नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर इसकी कौन सी विशेषता हो जाएगी? अगर बात करूं ऑप्शन नंबर एक की, कृषि जो है, जो कृषि होती है, कृषि जो भूमि का गहन उपयोग जो होता है उसको कहते क्या? उसी को तो कहते हैं गहन निर्वाह कृषि। क्या कहते हैं? विस्तृत कृषि या गहन निर्वाह कृषि कहते हैं। ये कहाँ पर की जाती है? ये मध्य अक्षांशों और आंतरिक प्रदेशों में की जाती है। कौन सी कृषि? विस्तृत गहन कृषि आपकी की जाती है। इसमें प्रति एकड़ उपज कम होती है। ये तीनों विशेषताएं किसकी दी गई है? ये दी गई है विस्तृत कृषि यानी कि गहन गहन निर्वाह कृषि की ये विशेषताएं यहाँ पर दी गई हैं। बात करें अगर किसकी, रोपड़ कृषि की जो सही विशेषता है यहाँ पर कौन सी हो जाएगी? ऑप्शन नंबर फोर, यह वाणिज्यिक प्रकार की कृषि है जो विस्तृत क्षेत्रों पर की जाती है। रोपड़ कृषि के अंतर्गत केला, अनानास, चाय, कॉफी, रबड़ इस प्रकार की फसलें इसमें सम्मिलित होती हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, कहता है कि निम्नलिखित स्थलाकृतियों में से किसमें छत्रक शैल पाए जाते हैं? मशरूम रॉक्स किसमें पाए जाते हैं? In which of the following land forms are mushroom rocks found? ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेगिस्तान, डेजर्ट, डेल्टा, ग्लेशियर में पाया जाता है या समुद्री गुफा, सी केव। राइट आंसर की बात करूं, यहाँ पर क्या पूछा गया आपसे? छत्रक शैल। जो छत्रक शैल पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं रेगिस्तान में। कहाँ पर? रेगिस्तान में ये स्थलाकृतियां पाई जाती हैं। छत्रक शैल को बालू का डिब्बा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बालू का डिब्बा, याद रखिएगा, बालू का डिब्बा भी इसको कह सकते हैं, यानी कि बालू का डिब्बा भी इसको कहते हैं। जो छत्रक शैल का जो निर्माण होता है ये होता है पवन के चलने से। जब रेगिस्तान में जो पवन चलती है तब बालू उड़ के एक जगह से दूसरी जगह पर क्या हो जाती है? जम जाती है। वहीं पर डिब्बे तरीके, मतलब कि डिब्बे जैसी आकृति का निर्माण हो जाता है, जिसे कहते हैं मशरूम शैल, यानी कि छत्रक शैल उसे कहते हैं। रेगिस्तान में ऐसी आकृतियां पाई जाती हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित स्थल रूपों में से किसमें खनिज निक्षेपों की प्रचुरता पाई जाती है? घाटी, वैली, मैदान, प्लेन, पर्वत, माउंटेन, प्लेट्यू, पठार। कौन सा यहाँ पर राइट कथन हो जाएगा? यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन सी स्थल रूप है जिसमें खनिज जो है, खनिज के निक्षेपों की जो मात्रा है वो प्रचुर मात्रा पाई जाती है। ये जो पाई जाती है मुख्य तौर पर पठारों पर पाई जाती है। कहाँ पर? पठारों पर पाई जाती है। जैसे कि अपने भारत का पठार ले लीजिए आप, कौन सा? छोटा नागपुर पठार। कौन सा? छोटा नागपुर पठार ले लीजिए आप। ये कहाँ पर है? ये पड़ता है आपका झारखंड में, ठीक, झारखंड वाले इलाके में पड़ता है छोटा नागपुर पठार। वहीं पर क्या पाए जाते हैं? खनिज के निक्षेप पाए जाते हैं। तो ज़्यादातर जो प्रचुरता यानी कि खनिज निक्षेपों की जो अधिक मात्रा देखने को मिलती है वो मिलती है पठारों पर देखने को। कहाँ पर? पठारों पर देखने को मिलती है ज़्यादातर मात्रा। बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है, क्या कहता है? निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बंगाल 18वीं सदी में धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो चुका था? जो बंगाल था दोस्तों, क्या था बंगाल? किसके नेतृत्व में बंगाल मुगल मुगल जो नियंत्रण था उससे अलग हो चुका था? नादिर शाह, मुर्शिद कुली खां, निजाम उल मुल्क, असब शाह जहां, अली वर्दी खां। राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? यहाँ पर राइट आंसर होगा मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में जो आपका मुगल मुगल नियंत्रण से अलग हो चुका था बंगाल, बंगाल बिल्कुल अलग हो चुका था मुर्शिद कुली के नेतृत्व में। ठीक, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि क्या कहता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में पछुआ पवनों की मुख्य विशेषता ज्ञात कीजिएगा। ये विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती हैं। ये स्थायी रूप से पूरब से पश्चिम की ओर चलती हैं। ये समुद्र स्थल की ओर चलती हैं। ये स्थायी पवनें हैं। तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा? पछुआ पवन के बारे में यहाँ पर बताया गया है। ठीक, अगर पछुआ पवन की बात करें, किसकी? पछुआ पवन की बात करें तो ये किस दिशा में, किस दिशा की ओर बहती हैं? यानी कि ये होती हैं स्थायी पवनें। कैसी पवनें होती हैं? ये होती हैं स्थायी पवनें जो कि पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं। कैसी बहती हैं? पश्चिम से पूरब की ओर बहने वाली पवनों को कहते हैं पछुआ पवनें, जो कि स्थायी पवनें होती हैं। स्थायी पवनों का मतलब क्या होता है, यहाँ पर लिख देता हूँ। स्थायी पवन किन्हें कहते हैं? स्थायी पवन का मतलब होता है विशिष्ट दिशाओं में लगातार बहती रहती है, यानी कि एक ही दिशा में लगातार बहती रहती हैं। ये जो ज़्यादातर पवनें देखने को मिलती हैं, कौन सी? पछुआ पवनें। ये महाद्वीप एवं महासागरों पर में ये ज़्यादातर चलती हैं। कहाँ पर?
महासागर आपसे पूछ ले, महासागर और महाद्वीपों पर ये ज़्यादा देखने को मिलती हैं। इनकी दिशा कैसी होती है? इनकी दिशा स्थायी होती है। दिशा कैसी कैसी होती है? दिशा इनकी होती है स्थायी, यानी कि लगातार चलती रहती है। पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं। कौन सी? पश्चिम से पूरब की ओर ये बहती हैं स्थायी पवनें, जिनमें आपकी पछुआ पवन भी सम्मिलित हो जाएगी। व्यापारिक जो पवनें होती हैं दोस्तों, यहाँ पर जो कथन नंबर टू कहता था, पूरब से पश्चिम की ओर जो बहती हैं पवनें, उन पवनों को कहते हैं व्यापारिक पवनें। इसमें होगा आपका व्यापारिक पवनें। तो राइट, अगर बात करूं किसकी, ये विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है, तो ये अस्थायी पवनें होती हैं दोस्तों। राइट आंसर तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सिर्फ और सिर्फ फोर राइट होगा। ये स्थायी पवनें होती हैं, पछुआ पवनें, जो कि कैसी बहती हैं? ये बहती हैं पूरब से पस सॉरी पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं, तो इसी को कहते हैं पछुआ पवनें, जो कि स्थायी पवनें होती हैं। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।